JAI HIND दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, CSD के अंदर एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है और वो बदलाव प्रभावित होगा दिसंबर 2023 से, यानी कि आज से 10 दिन बाद। लेकिन ये अच्छा बदलाव है जो कि आपके फ़ायदे का है। इस बदलाव के मुताबिक अब आपको CSD के अंदर जो सेल मिलेगी, सामान मिलेगा, वो दिसंबर 2023 के बाद नए बदले हुए नियम के मुताबिक मिलेगा। यानी कि जो सेल अब रिज्यूम होगी अगले बदलाव के हिसाब से वो 4 दिसंबर 2023 से शुरू होगी और नवंबर की जो सेल है वो आपकी 27 नवंबर 2023 को रात 10:30 बजे क्लोज हो जाएगी। अब इसमें बदलाव क्या है, कितना महत्वपूर्ण बदलाव है ये, ये मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको CSD की वेबसाइट पर पहले आपको मैं आपका एक बार इंटाइटलमेंट रिवाइज करवाता हूँ, जो कि इस तरीके से है। ये देखिए, ये है कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट, उसकी वेबसाइट है। उसके मुताबिक सबसे पहले हम देखना चाहेंगे कि आपका Eligibility criteria किस तरीके से है, वहाँ पर क्या परिवर्तन है। Eligibility criteria आपके लिए फोर व्हीलर्स के लिए Pay level 1 से 10 तक के लिए 8 लाख रुपए तक की गाड़ी ले सकते हैं, जिसमें अगर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लेना चाहते हो तो वो फिर 13 लाख की कीमत तक जा सकते हो। दूसरा, इसमें कोई टैक्स वगैरह इंक्लूड नहीं है, ये बेस प्राइस की बात हम कर रहे हैं। और Pay level 6 से 9 यानी कि हमारे जेसीओ जवान, जेसीओ साहब 10 लाख रुपए तक की गाड़ी ले सकते हैं, और अगर वो चाहें कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लेना है तो 5 लाख और जोड़ दीजिए, 15 लाख रुपए तक की। कुछ कंडीशन है, कंडीशन ये है कि पहली जो गाड़ी मिलेगी 5 साल की सर्विस के बाद मिलेगी और एक गाड़ी सर्विस में रहते हुए मिलेगी और एक गाड़ी सर्विस के Retirement होने के बाद मिलेगी। दूसरा, जेसीओ साहब के लिए उनका भी कंडीशन यही है कि फर्स्ट गाड़ी उनको मिलेगी 5 साल की सर्विस के बाद और दूसरी गाड़ी ले सकते हैं पोस्ट Retirement के बाद में। तीसरा, ये Pay level 10 से 18 तक वो 20 लाख रुपए तक की गाड़ी खरीद सकते हैं और अलग इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी लेना चाहते हैं तो 25 लाख रुपए तक की, यानी कि जवानों के लिए, जेसीओज के लिए और अफसर्स के लिए 5 लाख रुपए की इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लेने पर एक्स्ट्रा छूट है। अब यहाँ पर अफसर्स कैटेगरी में ये जेसीओ जो कमीशन ऑफिसर हैं वो और सारे अफसर्स, उनके लिए वंस इन 8 ईयर, हर 8 साल में एक गाड़ी ले सकते हैं। उनके लिए इनिशियली जो जेसीओ और जवानों के लिए 5 साल का बॉन्ड है वो नहीं है।
दूसरा, यहाँ पर अगर जवान अपनी सर्विस में एक गाड़ी खरीद लेता है और उसके आठ साल पूरी होने के बाद उनका प्रमोशन जेसीओ के लिए हो जाता है तो वो जेसीओ रैंक में भी फिर एक गाड़ी और खरीद सकता है। इस तरीके से ये इंटाइटलमेंट है। ये सिविलियंस के लिए है। जो पे लेवल 11 से 18 वाले हैं वो भी अफसर्स की ही तरह 20 लाख रुपए तक की प्लस पाँच साल का उसमें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के लिए और वंस इन एट ईयर ले सकते हैं। अब कुछ कंडीशन है टीवी, टू व्हीलर्स, टीवीज की टेलीविज़न आप दो ले सकते हो, हर चार साल में दो टीवी ले सकते हो। एसी आप चार ले सकते हो चार साल के अंतर अंतराल पर, और एफडी के दूसरे आइटम में चार व्हीलर से नीचे वाले जो भी, जैसे कि आप फोर व्हीलर लेना चाहते हो तो वो भी चार साल में एक बार ले सकते हो, हर चार साल पर एक ले सकते हो। चलिए अब जो प्रोसीजर में आया है, जो नए नियम बदले उनके मुताबिक क्या परिवर्तन हुआ है, क्या है वो देखिए। जैसा मैं आपको यहाँ पहले बता चुका हूँ, ये लेटर जारी हुआ है तेरह नवंबर 2023 को, और इस लेटर के मुताबिक ये सारे जितने भी सीएसडी डिपो मैनेजर्स हैं उन सबको इसकी कॉपी दी गई है। इसके मुताबिक जितना भी देखिए, implementation of revise work flow on AFD portal with effect from December 2023, यानी कि पुराना जो सिस्टम था वो 27 नवंबर 2023 को क्लोज हो रहा है और जो नया है दिसंबर 2023 से लागू हो जाएगा। इसमें जो पहले जो खामियां थी उनको दूर कर लिया गया है और अब ये एक अच्छा पहले से बेटर ये सिस्टम बना है। इसके मुताबिक आप demand will be placed on beneficiary without making payment, यानी कि अब आप बिना पेमेंट किए अपनी डिमांड दे सकते हो। दूसरा, depot will log in to AFD portal to view the demand place, जो आपकी डिमांड प्लेस हुई है वो पोर्टल पर विजिबल होगी। Demand placed will be displayed on the portal without payment detail, यानी पेमेंट के डिटेल्स के बिना वो आपकी डिस्प्ले रहेगी, वहाँ पर आप देख सकते हो। Depot will check the demand details, जैसे कि आपके डॉक्यूमेंट जो आपने अपलोड किए हैं वो, Eligibility आपका जो पार्टिकुलर्स बेनिफिशियर्स का है वो, और उसके बाद फिर वो डिसाइड करेगा कि ये अप्रूवल होगा या रिजेक्शन होगा। इस तरीके से अगर आपका बेनिफिशियरी एलिजिबल है परचेस के लिए तो depot will approve the demand to clicking on proceed to pay, यानी अब आपके पास अगर एलिजिबल हैं तो आपका पेमेंट करने का अथॉरिटी हो जाएगी, प्रोसीड कर सकते हो, वो आपका ऑप्शन आपके लिए खुल जाएगा। और if the beneficiary is not found eligible, अगर CSD का लाभार्थी है और वो एलिजिबल नहीं है तो उसकी डिमांड को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। After approval of demand, payment button will get activated and upon payment by the beneficiary, depot will process the demand. यानी कि आपका पेमेंट होने के बाद डिपो आपकी डिमांड को प्रोसेस आपके आगे बढ़ा देगा। इस तरीके से किसी भी दूसरी चीज़ ये है कि for any sort of payment depot can ask for it before processing the demand. अगर आपके पेमेंट में कोई कमी रही है, पेमेंट कम किया है, तो आपसे फुल पेमेंट करने की बात होगी और जब आपका फुल पेमेंट हो जाएगा उसके बाद ही आपका जो प्रोसेस आगे बढ़ेगा। All payment toward demand will be received from the beneficiary account, यानी कि जो भी पेमेंट है आप ही को करना है जिसने सामान खरीदना है, जो बेनिफिशियरी है। सपोज करो कि आप गाड़ी खरीद रहे हैं और आपको 8 लाख रुपए पे करना है, लेकिन 6 लाख रुपए आपने अपने अकाउंट से कर दिए और 2 लाख रुपए आप चाहते हैं कि आप अपने किसी फ्रेंड से या आप अपने किसी बच्चे से करवा दें उनके अकाउंट से, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। थर्ड पार्टी पेमेंट स्वीकार नहीं है, वो आप ही के अकाउंट से पेमेंट होना अति आवश्यक है। All other process there is no change, और जो भी दूसरे प्रोसेस थे जो पहले से चल रहे थे वही चलते रहेंगे, उसके अंदर कोई नया चेंजेस नहीं है। दिसंबर की सेल जैसा मैं पहले बता चुका हूँ, दिसंबर की सेल जैसा मैं पहले बता चुका हूँ, ये नए बदले हुए जो नियम हैं उनके मुताबिक ही होगी। Further to the above all active AFD dealers under your area of responsibility may be inform, यानी जितने भी आपके अंडर में जो एरिया ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी जो आपकी है वहाँ पर ये सारा इंफॉर्मेशन शेयर किया जाए। ये सब संबंधित जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनको इसकी कॉपी दे दी गई है। इसका फ्लो चार्ट भी दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। फ्लो चार्ट के मुताबिक पहले user registration, admin approval, shopping page, जहाँ पर आप आइटम्स के लिए जो आप एलिजिबल हैं जो आइटम वो आपको मिलेंगे, place of demand by beneficiary without payment, ये आपने करने हैं। ये आपका डिमांड वैलिडेशन डिपोट, यहाँ आपका एक्शन होगा। अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्रूवल मिलेगा और अगर आप एलिजिबल नहीं हैं तो आपका नो एक्शन और आपकी डिमांड रिजेक्ट कर दी जाएगी। इसके बाद ये सिंपल से वही स्टेप हैं जो मैंने आपको बताया। पेमेंट का थर्ड पार्टी पेमेंट अलाउड नहीं है, आप ही को अपने अकाउंट से करना है। यही वो प्रोसेस है और सारा ये फ्लो चार्ट है। बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है, पहले वाले में जो खामियां थी उनको दूर किया गया है और ये एफडी के जो पोर्टल पर आप घर बैठे ये सारी प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो। ये नया चेंजेस दिसंबर 2023 यानी आज से 10 दिन बाद लागू हो जाएगा। तो ये थी जानकारी CSD के अंदर जो बदलाव हुए हैं उसके संदर्भ में। फिर मिलेंगे आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.